हलो गाइस वेलकम तो मैं चैनल तो आज मैं आपको दिखाने वाले हूँ how I went from this to this in some few easy steps so let's begin तो सबसे पहले मैं अपने आई से स्टार्ट कर रही हूँ तो यहाँ पे मैंने लिया है P.E.C का आई प्रो पॉमेट इंदा शेड वालनेट वाइकस और इसके मदद से मैं अपने आई ब्रोज कर रही हूँ और इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ Swiss Beauty का concealer और इसे मैं as a concealer अपने eyelid के ऊपर apply कर रही हूँ तो इसके बाद मैं एक damn beauty blendet के मदद से इसे अच्छे से blend कर रही हूँ तो इसके बाद मैं Eye Magic के Eye Palette से ये Dark Orange Shade ले रही हूँ और इसको मैं अपने Upper Lit पे अपलाई कर रही हूँ तो इसके बाद मैंने लिहाए ये Nica का Gel Liner और इसको ऐसा eyeliner मैं अपने Upper Lit पे अपलाई कर रही हूँ तो इसके बाद एक छोटू सा fluffy brush के मदद से मैं इसे blend कर रही हूँ तो इसके बाद मैं apply कर रही हूँ ये Color Bar का Primer और इसको मैं अच्छे से अपने Face पे apply कर रही हूँ इसके बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ ये Inside Cosmetics का Ultra Thin Foundation और इसको मैं as a foundation अपने Face पे apply कर रही हूँ और इसको भी अच्छे से blend कर रही हूँ इसके बाद मैं apply कर रही हूँ ये Swiss Beauty का concealer जिसको मैंने अपने lid पे भी लगाया था और इसको मैं अपने highlighted areas पे conceal करने के लिए लगा रही हूँ इसके बाद मैं Inside Cosmetics का contour palette से ये contour अपने Face पे apply कर रही हूँ नेक्स्ट मैं ले रही हूँ ये Inside Cosmetics का liquid lipstick और इसको मैं as a blush यूज़ कर रही हूँ और इसको भी मैं अच्छे से blend कर रही हूँ नेक्स्ट मैंने लिया है ये Blue Heaven का loose powder और इसको मैं अपने Face को bake करने के लिए यूज़ कर रही हूँ और इसके बाद मैं fluffy brush की मदद से साड़ा excess powder निकल रही हूँ इसके बाद मैं वो same dark orange eyeshadow अपने lower line पे apply कर रही हूँ नेक्स्ट मैं अपने lower lid पे eyeliner अपलाई कर रही हूँ इसके बाद मैं वो same fluffy brush की मदद से उस eyeliner को blend कर रही हूँ इसके बाद मैं यह golden shade ले रही हूँ और अपने eyes के corners को highlight करने के लिए इसे use कर रही हूँ नेक्स्ट मैं using this Swiss beauty का mascara और इसको मैं अच्छे से apply कर रही हूँ नेक्स्ट मैं अपने face को highlight करने के लिए यह Maybelline का master chrome highlighter यूज़ कर रही हूँ और इसको मैं अपने cheekbones, nose और chin पे अच्छे से apply कर रही हूँ नेक्स्ट मैं यह Swiss beauty का lipstick palette से यह dark maroon lipstick अपने lips पे apply कर रही हूँ तो गाइस इस इस मैं फाइनल वेडिंगेस makeup look और इसको मैंने सिर्फ 10 minutes पे complete किया है if you like this video, please give it a big thumbs up or subscribe my channel. Bye!